स्रावलेकूम वेलकम तू माई यूट्यूब चैनल बासली वर्ड उमीद तो आप ठीक होंगे कर्यात्स होंगे भाई हम लोग आएं यहां पे एक बहुत ही खुशुरत पार्क है सिकंपूर में उसको गुमने के लिए है पोकिट नेच्रल विजर्ब फार्क के नाम से बहुत ही खुशुरत पार्क है तो यह पाइक हमने रिट में लिए तो अब इसको लेके चलेंगे हम पुरा टूर कर गाएंगे चलो जी हमारे साथ छी है खुशुरत पार के मांपे अपहलंगे बच्छे बच्षे का में लिए हो तो शाइक है कोई देखे पार्क है तो आ से बहुत स्थ का पर गाइंगे ज्युलत ओंगे कर दो यह बहुत ही खुबसूरत और बहुत ही एक्ट्रेक्टिफ गना जंगल है यहां पर बहुत ही जबरदस स्पेस बनाए ही है साइकल राइडिंग के लिए जोगिंग करते हैं उनने के लिए तो अब शाम का टाइम है तकरीम चे बज़ रहें तो बहुत से लोग इस टाइम जगिंग के लिए निकल गए हैं तो कुछ साइकल पे आ रहे हैं कुछ पैदल आ रहे हैं तो बहुत ही इंट्रेस्टिंग और बहुत ही जबदस यहां का इन्वार्मेंट है बिल्कुल गला जंगल है तो हम इन्ट तक जाएंगे खत्म तो नहीं होगा यह बहुत बड़ा है लेकिन जो है वह हम इसको जितना हम इन्ट के बाद हम में पहुंच चुका हूं इस टाइम एक बहुत ही खुबसरत जगह जहां पर देखे मेरे चारो तरफ जो है वो गर बने हुए और बीच से बहुत ही खुबसरत स्ट्रीट जो कि पता नहीं कहां तक जाती है मुझे नहीं आइडिया की है कहां पर खतम होग कि तोनों तरफ जो है वो गर बने हुए लोगों यह देखें इस तरफ भी जो है वो बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स हैं लेकिन उनके बीच में आपको बहुत कीज़वर्थिस साइकल ट्रेक बना हुआ है पूरे का पूरा यह जो है वो कना जंगल है लोगों की बहुत बड़ी तादात यहां पर यह देखें और यहां पर मैन हाईवे बच्छों की बहुत बड़ी तादात यहां पर जोगिंग के लिए आए है झाउ थैसा डाओ कि न江व दोगन खर कि बहुत कción कि बहुत बड़त यह ज्यदैंग करता है यहां तक तो बस हो गई है यहां से आगर जाना मुनासिब भी नहीं यूगा बहुत दूर आया हूं तो तक्रीबन 10 किलोमेटर में साइकल पर चला हूं तो यहां से वापसी करते हैं यह देखें बिल्कुल गना जंगल है और यहां पर कुछ पान्यपल के दरख दरख भी नदर आ रहे हैं So यह बहुत बोई काफी बड़ा जंगल है यह कोई खुतम होने वाला नहीं है तो वापसी करते हैं बस। यहां पर आगर कुछ दो चार तस्वेरे लेते हैं और पिर वापसी करते हैं बस। तो यह थी दिया नहीं तर अ बैसे पर हमारी नगर राइड मैं तक हमां फि उम उना, तक यहाज भीर हमाट के वाहम आ तक हमाट करभी थी हमाल है ओ MON तुर्थ आपने एंजॉय कि होगा, बहुत ही खुबसूरत गर बने हैं, गरूं के बीच में चोटे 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 गर बने हुए हैं, और बड़ी बिल्डिंग्स भी बनी हैं, बिल्कुल लोग लगता है कि नेचर के बहुत खरीब है, बिल्कुल साफ सुत्रा माहौल है, अब आपको और भी चीजे में आपको दिखाऊंगा, सो चैनल को लाजबी सब्सक्राइब करें और बिल आइकन को प्रेस करें, थैंक्यू वेरी मच्छ, अलाहाफेस